बिहार वनरक्षक भर्ती तथा बिहार वनपाल भर्ती 2020। आप लोग के द्वारा बार बार ये कमेंट किया जा रहा था कि सर RESULT के बारे में बताइए कि RESULT कब तक आएगा। इस पर मैं पहले भी वीडियो बना चुका हूं और आज भी मैं जानकारी दूंगा कि आपका RESULT कब तक आ सकता है। तथा काफ़ी लोग ये पूछ रहे थे कि सर फिजिकल में जो होता है कितने लोग फिजिकल में छट जाते हैं, ठीक, क्योंकि पिछली बार जो भर्ती है उसके अनुसार मैं आपको बताने वाला हूँ। काफ़ी लोग ये भी बोल रहे थे कि सर अभी से क्या इसके फिजिकल में हमें लग जाना चाहिए। तो देखिए, बिहार पुलिस कांस्टेबल की तरह Bihar forest Guard और Forester का फिजिकल हार्ड नहीं है, उसका तैयारी आप कितने दिन में कर सकते हैं वो भी मैं जानकारी दूंगा, और फिजिकल के लिए कितना समय आपको मिलता है ये सभी जानकारी इस वीडियो में मिलने वाला है। तो वीडियो शुरू से लेकर अंत तक देखिएगा, क्योंकि बार बार आप कमेंट कर कर पूछ रहे थे तो मैंने सोचा एक वीडियो बनाकर जानकारी दे ही दूं। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले जो भी मैं जानकारी दूंगा ऑफिशियल जानकारी दूंगा, ठीक, सीएसबीसी से ही जितना भी डाटा मैंने निकाला हूं सीएसबीसी से निकाला हूं। इसकी आपका जो भर्ती जो आयोग लेता है central selection board of constable, यहीं से। और यहाँ पर आइएगा forest guard वाला टाइम में, तो यहीं से आप देख सकते हैं कि यहीं से मैं आपको सारा जो डाटा लिया हूँ यहीं से लिया हूँ। आपको पता होना चाहिए कि जो forest guard का एग्जाम हुआ था ये 12 दिसंबर को हुआ था, और Forester का जो एग्जाम हुआ था ये 20 दिसंबर को हुआ था 2020 में। इसकी आपको 2020 में ये एग्जाम कंडक्ट कराया गया था और सभी एग्जाम बिहार के अलग अलग परीक्षा केंद्र पर कंडक्ट करा लिया गया है। अब आपको उस समय का मैं आपको कुछ याद ताज़ा करा देता हूँ कि उस समय बहुत से ऐसे आंसर की भी वायरल हुए थे, बहुत जगह पर हंगामा भी हुए थे। तो ये भी आपको याद करने वाली चीज़ है क्योंकि ये कट ऑफ प्रभावित करता है। तो आज हम कट ऑफ के बारे में बात थोड़ा भी नहीं करेंगे, आज हम बात करेंगे कि ये कैसे भर्ती प्रक्रिया ली जाती है और कितने समय में आपका RESULT घोषित किया जाएगा। तो चलिए सबसे पहले हम स्टार्ट करते हैं यहाँ पर कि चार सौ चौरासी पद, चार सौ चौरासी पद के लिए forest guard का आया था, और इससे पहले में देखा जाए इसकी 2019 में जब देखा जाए तो नौ सौ दो पदों पर आया था, वो सबसे पहला आया था, नहीं तो उससे पहले बीएसएससी इसका भर्ती लेता था। तो ये जो चार सौ चौरासी पद है, ये चार सौ चौरासी पद में कितने RESULT दिया जाएगा, बहुत कंफ्यूजन है, लोग पांच गुना पांच गुना बता रहे, नहीं इसके दो गुना दिया जाएगा, क्योंकि ये साफ ऑफिशियल नोटिस में लिखा गया है, इसके दो गुना RESULT दिया जाता है। पिछले साल नौ सौ दो था तो अठारह सौ कुछ आपको RESULT दिया गया था, इस बार चार सौ चौरासी है तो इसके दो गुना RESULT दिया जाएगा, ठीक। वैसे ही forest guard में जो दिया गया है, वैसे ही Forester में देखिए जीरो चार दो हज़ार बीस के नोटिफिकेशन के अंतर्गत दो सौ छत्तीस पद आया था, और ये टू स्टार वाला जॉब है, लेकिन लेवल फाइव का जॉब है, ये भी ध्यान में रखिएगा, लेवल फाइव का जॉब है। दरोगा से कंपेयर मत कीजिएगा, ये ये जो दरोगा होता है सिंपल जो दरोगा होते हैं उनसे आपको कंपेयर नहीं करना है, क्योंकि ये forest guard आपको पर्यावरण मंत्रालय के अंतर्गत चला जाएगा, बिहार में जो भी जाएगा और मंत्रालय के अंतर्गत, और ये जो आएंगे ये गृह मंत्रालय के अंतर्गत आएंगे, ठीक, ये ध्यान में रखिएगा। जो दरोगा वरोगा सब इंस्पेक्टर होते हैं, ठीक, लेकिन ये forest guard दरोगा कहलाता है, ये क्या कहलाता है, forest guard दरोगा, जो कि आपको वनपाल जी से बोला जाता है, ठीक। इनका काम भी अलग होता है, मैं उस पर पहले भी आपको बता चुका हूँ, उतना डिटेल्स में नहीं बताने वाला हूँ। देखिए दो सौ छत्तीस पर दो सौ छत्तीस के इसके दो गुना RESULT दिया जाएगा, इसमें भी दो गुना RESULT दिया जाएगा। इसमें देखिए ध्यान देने वाली बात है कि इसमें लड़कों की संख्या काफ़ी थी, सीटों की संख्या कम थी, लेकिन लड़कों की संख्या काफ़ी थी, इससे कट ऑफ प्रभावित होता है। लेकिन एक बात ध्यान में रखिएगा, यहाँ पर निगेटिव भी था, मैं इसके गलत करने के बाद अब तो चले गए, मतलब कि गलत जो भी करता है उसका RESULT नहीं आ पाएगा। इसमें पूरा है कि पंद्रह से बीस भी क्वेश्चन अगर गलत होता है तो काम खत्म हो जाता है, ठीक। लेकिन बहुत जगह ऐसे देखा गया कि आंसर भी वायरल हुआ है, बहुत जगह ऐसे हंगामा भी हुआ, पेपर भी आउट होने का, तो वो तो प्रभावित कटअप को करता ही है। सीएसबीसी द्वारा एक समय जो भी एग्जाम लिया जा रहा है, कम से कम ये तो निकल कर आ रहा है, उसे हर अपने एग्जाम पर ध्यान देना चाहिए और हर एग्जाम को कड़ाई से कराना चाहिए। अगर उसका मानसा सही रहेगा तो कड़ाई से एग्जाम कंडक्ट कराया जा सकता है। अब हम बात करते हैं कि इसके RESULT कब आएगा, ठीक। तो देखिए RESULT पर मैं आपको जानकारी दे देता हूँ, ठीक।
ये पिछले बार की मैं आपको बता रहा हूँ कि पिछले बार सोलह जून को एग्जाम हुआ था। देखिए यहाँ पर आप देख सकते हैं, जो आपको पिछले मिस की 2019 में मैं बात कर रहा हूँ, 16 जून को एग्जाम हुआ था और RESULT जो घोषित किया था अट्ठाईस अगस्त को आपको घोषित किया गया था। मीन्स कि दो महीना आपको 10 दिन लगा था, 10 से 12 दिन, दो महीना 10 से 12 दिन लगा था आपको। तो इस समय भी कम से कम दो महीना लेगा ही लेगा। अब मैं ये क्यों बोल रहा हूँ दो महीना कम से कम लेगा, क्योंकि इस समय जो भर्ती प्रक्रिया चल रही है वो लगातार भर्ती प्रक्रिया चल रही है, ठीक। ड्राइवर का भी, कांस्टेबल का भी और फिजिकल भी चल रहा है, आपको पता है अलग अलग और भी भर्ती प्रक्रियाएं चल रही हैं। तो उससे क्या होता है कि जो आयोग है उस पर कार्य का बोझ बढ़ता है और कार्य का बोझ बढ़ता है तो उसका आप डायरेक्ट देख सकते हैं कि उसका परिणाम क्या होता है कि और भी डिले हो जाते हैं जो भी चीज आने वाले हैं। और आपको पता है कि मार्च में भी एग्जाम होने वाला है, चौदह मार्च और इक्कीस मार्च को बिहार पुलिस कांस्टेबल का एग्जाम होने वाला है दो हज़ार इक्कीस में, तो उसका भी तैयारी, तो सभी तैयारी में तो ये पूरा कर चुका है, लेकिन ये RESULT जो आता है मिनिमम तो उतना समय लगेगा ही लगेगा। इस बात को भी ध्यान में रखिएगा कि आपका जो कॉपी अब तक चेक हो गया होगा, ठीक, आपका कॉपी चेक हो गया है, इसका पूरा आप समझ लीजिए है, लेकिन RESULT तैयार करना और कॉपी चेक करने में काफी समय लग जाता है। RESULT को घोषित करना, उसके बाद अगर मान लीजिए कि अगर जल्दीबाजी में ऐसा कुछ होता है तो फिर गड़बड़ हो जाता है, तो इसलिए कोई भी जल्दीबाजी में काम नहीं होता है, नहीं तो उसे कोर्ट के सामने आपको जवाबदेह होना पड़ता है, ठीक। तो इसके लिए आपको कम से कम सेकेंड वीक ऑफ आपको फरवरी इंतजार करना पड़ेगा। मैं पहले भी बोला था कि आपको कम से कम सेकेंड वीक के बाद ही आपको फरवरी के बाद ही RESULT आएगा, अगर जल्दीबाजी किया जाए तो, एक सप्ताह पहले दिया जाए तो, ठीक, नहीं तो उससे भी आगे डेट बढ़ सकता है। तो जो लोग भी बार बार पूछ रहे थे उनके पास अभी भी समय है, अच्छा खासा समय है अभी आपके RESULT आने में, ठीक। और जब RESULT आएगा तो मैं उसकी जानकारी आपको दे ही देता हूं कुछ दिन पहले ही कि RESULT आने वाला है, या RESULT जिस दिन आता है उसके भी मैं बताता हूं कि कैसे आप अपना RESULT देख सकते हैं, ठीक। इस बार भी बहुत से अच्छे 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 खासे लड़के एग्जाम दिए हैं और वो अपना RESULT के इंतजार इसीलिए कर रहे हैं। अब बात करते हैं सबसे ज़्यादा जो पूछा गया है और लोग बार बार पूछ रहे हैं कि इसका फिजिकल की तैयारी कैसे किया जाए और फिजिकल की तैयारी अभी से किया जाए कि नहीं किया जाए। तो सबसे पहले ये तो जान लीजिए कि फिजिकल में होता क्या है, ठीक। यहाँ पर देखिए, जो पिछली बार भर्ती हुआ था उसमें कोई भी लड़का महीने दिन पहले फिजिकल की तैयारी किया था, कोई भी उतना दिन पहले फिजिकल की तैयारी नहीं किया था। बहुत से ऐसे स्टूडेंट थे जो पहले से कांस्टेबल की तैयारी कर रहे थे जिनका हुआ था RESULT, लेकिन कोई भी इतना नहीं था कि आपको बहुत दिन पहले फिजिकल की तैयारी, क्योंकि इसमें फिजिकल ना के बराबर होता है। मैं क्या बताता हूँ आपको, देखिए ध्यान से देखिएगा। सबसे पहले जो लड़के छटते हैं वो हाइट में छटते हैं, लड़का नहीं लड़की सबसे ज्यादा हाइट में छटते हैं और मेडिकल में छटते हैं, ठीक, ये बात को ध्यान में रखिएगा। अब इसमें क्या है, इसमें देखिए अभ्यर्थी के शारीरिक मापदंड और यहाँ पर फिजिकल भी और शारीरिक दक्षता भी देखा जाता है और शारीरिक मापदंड भी देखा जाता है, ठीक। तो यहाँ पर शारीरिक प्रमाप में आप देख लीजिएगा, न्यूनतम ऊंचाई देखिए एक सौ साठ सेंटीमीटर चाहिए अनुसूचित जाति अनुसूचित जनजाति के लड़के मीन्स की मेल के लिए, और अन्य के लिए एक सौ पैंसठ सेंटीमीटर। न्यूनतम सीना जो फुलाना है ये उनासी सेंटीमीटर अनुसूचित जाति अनुसूचित जनजाति के लिए, इक्यासी सेंटीमीटर अन्य के लिए, ठीक। सीना का न्यूनतम फुलाव देखिए ये पांच सेंटीमीटर है, फुलाव मीन्स की आपको सीना आपको ऐसे नहीं पाएगा और फिर पांच सेंटीमीटर फुलाना पड़ेगा, ठीक। और इनमें भी पांच सेंटीमीटर मीन्स की आपको बिना ऐसे फुलाए आपको देखा जाता है, फिर आपको बोला जाता है कि सीना फुलाइए तो पांच सेंटीमीटर तक आपको एक्सपेंड होना चाहिए, इस बात को ध्यान में रखिएगा, ठीक। पैदल चलने की क्षमता, पैदल चलने की क्षमता यहाँ कहीं भी दौड़ नहीं लिखा है, ठीक, पैदल चलना है आपको, उसके लिए आपके पास अच्छा खासा समय भी दिया जा रहा है, ठीक। देखिए यहाँ पर चार घंटे में पच्चीस किलोमीटर, चार घंटे में आपको पच्चीस किलोमीटर पैदल चलना होता है मेल कैंडिडेट को, ठीक। यहाँ पर देखिए ये इसमें कोई आरक्षण नहीं है, चार घंटे में सबको चलना पड़ता है पच्चीस किलोमीटर। और ये कहाँ पर होता है, तो पटना के गर्दनी बाग में नहीं होता है, ये पटना के जू में होता है, चिड़ियाघर में होता है। इस बात को ध्यान में रखिएगा, पटना के जू में होता है इन लोगों का फिजिकल, ठीक।
अब ये चार घंटे में आपको पच्चीस किलोमीटर चलना है तो आप एक घंटे में आप मिला सकते हैं कि कितने किलोमीटर आपको चलना है। एक घंटे में आपको सवा छः आपको चलना पड़ेगा, ठीक। तो ऐसे आप आराम से एक घंटे में तो चल ही सकते हैं। मुझे जहां तक लगता है कि आप थोड़ा बहुत उसमें कहीं दौड़ गए, फिर थोड़ा धीरे धीरे चले, फिर दौड़ गए, फिर धीरे धीरे चले, तब पर भी आप निकाल सकते हैं। आपके पास स्टेमिना रहना चाहिए, ठीक। तो इसकी तैयारी आप समझिए कि एक महीना पहले भी करते हैं तो आराम से इस फिजिकल को निकाल सकते हैं। मैं डाटा भी आपको दिखाने वाला हूँ। शारीरिक महिला जो है, महिला के लिए यहाँ पर देखिए, इनको पैदल चलने की क्षमता जो है ये चार घंटे में चौदह किलोमीटर और चार घंटे में चौदह किलोमीटर, मीन इनका तो और भी थोड़ा ईजी ही हो जाता है, लेकिन महिला आपको पता है कि उतना दूर चलना है तो फिर इनका भी दिक्कत होता है। तो यहाँ पर आप देखिए कि जो पैदल चलने की क्षमता है इसमें कोई मतलब ये नहीं है, थोड़ा भी नहीं है, ठीक। वही लोग छट जाते हैं जो कि बहुत पहली बार चलने स्टार्ट किए हैं या पहली बार फिजिकल करने स्टार्ट करते हैं, ठीक। अब यहाँ पर न्यूनतम ऊंचाई देखिए, ये महिला में एक सौ पैंसठ सेंटीमीटर है और अन्य में एक सौ साठ सेंटीमीटर है, जो कि सबसे ज्यादा जो लड़की छठी थी ये आपको हाइट में ही छठी थी, उसके बाद मेडिकल में, ठीक, लड़का लड़की मिलाकर हाइट में सबसे ज्यादा लोग छठे थे। इस बात को ध्यान में रखिएगा। मैं डाटा आपको दिखा रहा हूँ तभी मैं बताऊंगा। तो फिजिकल के लिए आपको कोई ये, ये नहीं है कि अभी से आपको दौड़ने स्टार्ट कर देना है, जी नहीं। जब RESULT आएगा फिर भी आपको समय मिलेगा, एक महीने से ऊपर ही समय मिलता है और उस समय आप अपना फिजिकल की तैयारी आराम से कर सकते हैं, लंबा लंबा चलकर, ठीक। अब आगे चलते हैं। यहाँ पर देखिए, ये रहा पिछले साल के में इसकी 2019 के मैं बता रहा हूँ, जो 2019 में भर्ती आया था, जब RESULT आया था फाइनल RESULT, क्योंकि ये रिटर्न RESULT के मैंने बताया कि लगभग आपको सेकंड वीक के बाद ही आपको फरवरी में आएगा, कम से कम जल्दीबाजी करेगा तो हो सकता है कि एक वीक पहले दे दे, लेकिन आपको सेकंड वीक ऑफ फरवरी इंतजार कोई भी हाल में करना ही पड़ेगा। यहाँ पर मैं आपको बता देता हूँ कि ये जो पिछली बार दिया था तो ये फाइनल RESULT में जब दिया था तो उसमें डाटा दिखाएगा कि अठारह अठारह सौ चार में इसकी नौ सौ दो भर्ती था, देखिए दो गुना RESULT मीन्स की अठारह सौ चार। यहाँ पर देखिए अभ्यर्थी में से यहाँ पर देखिए सोलह सौ इक्कीस प्लस अड़तीस और प्लस तीन दिया हुआ है, मीन्स की सोलह सौ बासठ अभ्यर्थी ऐसे थे जो कि उपस्थित हुए थे, ठीक, उपस्थित हुए थे, मीन्स की अठारह सौ चार में से सोलह सौ बासठ अभ्यर्थी आए थे फिजिकल देने के लिए। यहाँ पर और भी मीन्स की बायोमेट्रिक के दौरान एक सौ बाईस पुरुष के अंगूठों को नहीं निशान मिला, उनको फिर से बोला गया, ऐसे बहुत से ये किए थे, लेकिन मैं ओवरऑल मैं आपको बता रहा हूँ कि कितने लोग इसमें सफल हुए थे और फिजिकल में। तो यहाँ पर देखिए पैदल चलने की क्षमता अयोग्य सत्रह व्यक्ति, मात्र सत्रह व्यक्ति आपको देख सकते हैं कितने में, तो सोलह सौ बासठ व्यक्तियों में मात्र ऐसे सत्रह व्यक्ति थे जो कि अयोग्य घोषित किए गए थे, क्या, तो पैदल चलने की क्षमता में। तो आप खुद अनुमान लगा सकते हैं कि पैदल चलने में कोई नहीं छटा था, बहुत ना के बराबर लोग छटे थे, वही छटे थे जो कि पहली बार स्टार्ट किए थे, ठीक, क्योंकि मैं उन लोगों से बात भी किया था और मैं मेरे आंख के सामने सब ये हुआ था, ये बात ध्यान में रखिएगा। शारीरिक माप जांच में अयोग्य, शारीरिक जो माप हुआ था उसमें अयोग्य देखिए सबसे ज्यादा तीन सौ सड़सठ शारीरिक माप जांच में अयोग्य, हाइट में सबसे ज्यादा लोग मतलब छटे थे। अभिलेख सत्यापन में डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन में सैंतीस लोग छटे थे, यहाँ पर देख सकते हैं। मेडिकल जांच में अयोग्य या अनुपस्थिति उनासी लोग छटे थे, तो पाँच सौ दस लोग में आपको देख सकते हैं पाँच सौ दस लोग जो छाटे गए थे उसमें से जो सत्रह लोग ऐसे थे जो कि आपको मात्र दौड़ में छटे थे, इसके सत्रह ऐसे लोग थे जो कि आपको रनिंग कीजिए, दौड़ कीजिए, पैदल चलने वाला क्षमता कीजिए, उसमें छटे थे। तो इसमें पैदल चलना कोई इसमें ये नहीं है, ठीक। तो आप आराम से तैयारी कर सकते हैं। अभी जो भी आप तैयारी कर रहे होंगे उसी तैयारी में लगे रहिए, जब RESULT आएगा उसके बाद आपको समय मिलेगा और उसमें अपना ये विकसित कर सकते हैं, स्टेमिना बना सकते हैं पैदल चलने के, क्योंकि इसमें दौड़ना नहीं है। हाँ, बीच बीच में आप दौड़ भी सकते हैं, लेकिन आपको लंबा चलना पड़ेगा। लंबा चलने के लिए आप अपना वैसा जगह गांव की तरफ खोज लीजिएगा या शहर में रहते हैं तो शहर की तरफ खोज लीजिएगा। आपको एक बात ध्यान में रखिएगा, फिजिकल देने से पहले दो तीन बार जरूर अपने पर ट्रायल कर लीजिएगा, ठीक, उतना दूरी का कि हम चल पा रहे हैं कि नहीं चल पा रहे हैं, ठीक, ये भी ध्यान में रखिएगा। और चिड़ियाघर में जब आपका फिजिकल होगा उस समय उतना आपको ये नहीं होगा, उसमें बहुत अच्छा ये बनाया जाता है, ऐसे कर कर ये बहुत अच्छा बनाया जाता है, ठीक। और पेड़ उड़ रहता है तो कोई दिक्कत आपका नहीं होगा, क्योंकि आपको अल्टीमेट आपको पता ही है कि forest guard में जाना, Forester का जॉब है ये या forest guard का जॉब है, और दोनों में फिजिकल सेम ही है, Forester में भी और forest guard में दोनों में फिजिकल सेम ही है, तो मैं दोनों के लिए आपको बता रहा हूँ, ठीक। तो यही हमारे से बार बार पूछा जा रहा था कि सर इस बारे में बता दीजिए। अब मैं जानकारी दे दे रहा हूँ कि बिहार पुलिस कांस्टेबल 2020 की अगर कोई तैयारी कर रहा है, जिसका एग्जाम आपको 14 मार्च और 20 मार्च को 2021 में होने वाला है, 20 नहीं 21 मार्च को, 14 मार्च को है और 21 मार्च को है, दोनों दिन संडे पड़ रहा है, होने वाला है। तो अगर उन लोग अभी तक सेट नहीं ज्वाइन किए हैं तो आपके लिए बहुत अच्छा है कि सेट ज्वाइन कर लीजिए।